Hello everyone, welcome back to Ankitabiology. आज का हमारा वीडियो बेसिकली बेस्ड होगा High Performance Liquid Chromatography पे। आपको बता दें हम chromatography की स्टडी कर रहे हैं जिसमें हमने different different parts already study कर लिए हैं। आज जो हम स्टडी करने वाले हैं वो है High Performance Liquid Chromatography HPLC। Video से रिलेटेड जहाँ पर भी आप डाउट हो आप बिल्कुल कमेंट करके पूछ सकते हैं या मेरी पर्सनल मेल आईडी पे मेल करके भी पूछ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। HPLC क्या होगी? HPLC का फुल फॉर्म जैसे कि हमें पता है High Performance Liquid Chromatography, high performance या high pressure, high performance या हाई प्रेशर भी कहा जाता है लिक्विड chromatography. ध्यान रखिएगा, हाई परफॉर्मेंस या high pressure liquid chromatography. LC का मतलब होता है लिक्विड chromatography, ठीक है। हाई परफॉर्मेंस इट मीन्स इसकी रिजोल्यूशन पावर बहुत ज़्यादा होती है। रिजोल्यूशन पावर मतलब किसी भी सैंपल को आइडेंटिफाइड या किसी भी mixture को आइडेंटिफाई करने की इसकी रिजोल्यूशन पावर जो होती है वो बहुत अच्छी होती है, हाई होती है। इसी के कारण इसे हाई परफॉर्मेंस मतलब बहुत ही प्यूरिफाइड सैंपल को ये आइसोलेट करता है। तो इसी कारण से क्या कहा जाएगा, High Performance Liquid Chromatography या हाई प्रेशर को कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो आपका solvent या mobile phase है उसे प्रेशर से आप stationary phase में इंजेक्ट करवाते हो। इसी कारण इसे क्या कहा जाता है, High Pressure Liquid Chromatography. Chromatography, जितनी भी chromatography हमने देखी है उसमें हमने दो टाइप की फेसेस देखी है, stationary phase और mobile phase. सेम इसमें भी देखेंगे हम दो टाइप की फेसेस होगी, stationary phase और mobile phase. Stationary phase क्या होगी? Stationary phase जनरली इसमें सॉलिड होती है। Stationary phase कैसी होगी? सॉलिड होगी और mobile phase होगी लिक्विड। Stationary phase कैसी होगी? सॉलिड और mobile phase होती है लिक्विड। इसी mobile phase के बेसिस पे इसे High Performance Liquid Chromatography कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो mobile phase यूज की जाती है वो कैसे यूज की जाती है? लिक्विड mobile phase use की जाती है। अब कैसे किस सैंपल्स को सेपरेट आउट करने के लिए HPLC के कोई भी टेक्निक्स हम पढ़ते हैं उसके बेसिकली कुछ यूजेस होते हैं। HPLC का भी डिफरेंट डिफरेंट यूजेस है। इसके थ्रू आप सैंपल को आइडेंटिफाई कर सकते हो, सेपरेट तो करेंगे इसे हम सैंपल, यदि आपके पास mixture है सैंपल का उसमें से एक पर्टिकुलर सैंपल को सेपरेट करने के लिए HPLC यूज की जाएगी। वो सैंपल कौन सा है उसे आइडेंटिफाई मतलब separation, आइडेंटिफिकेशन और उसका क्वांटिफिकेशन। क्वांटिफिकेशन मतलब वो पर्टिकुलर सैंपल उस mixture में कितने अमाउंट में प्रेजेंट है, ये भी किसके थ्रू आप पता लगा सकते हो, HPLC के थ्रू पता लगा सकते हो। तो हमने डिफरेंट डिफरेंट देख लिया कि HPLC केवल सेपरेट ही नहीं करता सैंपल को, वो सेपरेट करने के बाद उस पर्टिकुलर सैंपल को आइडेंटिफाइड भी करता है, वो क्वांटिफाई भी करेगा।
किसके थ्रू? HPLC के थ्रू। HPLC की टेक्निक्स क्या होगी, कौन कौन से इसमें बेसिकली कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स इन्वॉल्व होंगे, कैसा इसका एपरेटस होगा, वो सब कुछ हम डिटेल में पढ़ेंगे। ये सब पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि बेसिकली HPLC का एप्लीकेशंस होगा क्या, क्यों हम HPLC को यूज़ करते हैं। तो HPLC का डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशंस है। आप जनरली देखोगे ड्रग के एनालिसिस में एप्लीकेशन जो HPLC का यूज़ किया जाता है। Ion exchange chromatography of protein, protein के केस में जो हम आयन एक्सचेंज chromatography उसमें HPLC यूज़ किया जाता है। आपके डिफरेंट डिफरेंट पॉल्यूटेंट्स, यदि एयर्स में डिफरेंट पॉल्यूटेंट प्रेजेंट हैं तो उसके एनालिसिस के लिए HPLC यूज़ किया जाता है। प्रोटीन के एनालिसिस के लिए HPLC यूज़ किया जाता है। कोई पर्टिकुलर बैक्टीरियल टॉक्सिन्स प्रेजेंट है, फंगल टॉक्सिन्स प्रेजेंट है, उसके एनालिसिस के लिए आप HPLC यूज़ करते हो। डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन है HPLC के। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको HPLC के जितने भी एप्लीकेशन है वो शेयर कर दिए जाएंगे, आप वहां जाके स्टडी कर सकते हैं। एक बात और, वीडियो से रिलेटेड मैंने पहले भी कहा है, जहां पर भी डाउट हो आप बिल्कुल कमेंट करके पूछिए। चलिए अब देखते हैं HPLC का इंस्ट्रूमेंट वर्क कैसे करता है, HPLC को हम कैसे परफॉर्म करते हैं। सबसे पहले mobile phase का होगी। mobile phase मतलब वो solvent जो मूव करेगा, वही mobile phase होती है solvent. ये solvent reservoir है। mobile phase, इसमें जो stationary phase use किया जाती है वो सिलिका, या तो सिलिका यूज करोगे या एल्यूमिना यूज करोगे आप, या फिर क्या सेलुलोज वाली stationary phase use की जाती है। ठीक है, सिलिका, एल्यूमिनियम, सेलुलोज यूज किया जाता है। इसको column में कंप्लीटली पैक कर दिया जाता है, column को इस एड्सॉर्बेंट मटेरियल से कंप्लीटली पैक कर दिया जाता है। कैसे होगा, स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। mobile phase reservoir होगा, mobile phase होगी जिस जो क्या होगी, पर्टिकुलर solvent होगा, लिक्विड फॉर्म में प्रेजेंट होगा। mobile phase कैसे थी आपके पास, लिक्विड। mobile phase से एसोसिएटेड क्या होगा, solvent डिलीवरी pump होगा जो इस solvent को column तक पहुंचाएगा। यहाँ क्या है आपका, ये column, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है column, stationary phase है ये आपकी क्या है, stationary phase. इस stationary phase और mobile phase के बीच में क्या है, solvent reservoir delivery pump. Solvent delivery pump मतलब जो solvent को प्रेशर से, high pressure से कहाँ पहुंचाएगा, column में। high pressure से कहाँ पर पहुंचाएगा, column में या stationary phase में। ठीक है, I hope आपको क्लियर होगा। solvent reservoir में mobile phase है, लिक्विड है, उसका एसोसिएट क्या है, solvent डिलीवरी pump है, जो कैसा है आपके पास, जो high pressure से आपके solvent को कहाँ पर भेजेगा, stationary phase में या column में ले जाएगा। <clears throat> अब stationary phase या column क्या है, stationary phase कंप्लीटली पैक्ड होती है सिलिका से। जनरली किससे पैक्ड है वो, सिलिका से पैक्ड है, एल्यूमिना से, सेलुलोज से वो कंप्लीटली पैक्ड है। ठीक है, ये stationary phase से एसोसिएटेड होता है detector, जो डिटेक्ट करता है। detector कुछ भी हो सकता है, आपके मास स्पेक्ट्रोस्कोपी हो सकता है, एफ I D detectors हो सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के detectors यहाँ पे लगे होते हैं। ये detector डिटेक्ट करते हैं कि सैंपल्स कैसे आए। ये detector डिटेक्ट करता है कि सैंपल आया है। detector से एसोसिएटेड होता है रिकॉर्डर्स या कंप्यूटर सिस्टम्स, जो आपको उस पर्टिकुलर सैंपल जो इससे इल्यूट हुआ है, stationary phase के बाहर आया है, उस पर्टिकुलर सैंपल्स की पीक्स जनरेट करके हमें बताता है या क्रोमेटोग्राम जनरेट करता है। उसे क्या कहा जाता है? क्रोमेटोग्राम। क्रोमेटोग्राम जनरेट, जो ग्राफ रिप्रेजेंट होगा उसे क्रोमेटोग्राम कहा जाएगा। ग्राफ किस किस के बीच में होगा? वही टाइम वर्सेस क्या कंसंट्रेशन के बीच में, ताकि कितने कंसंट्रेशन पे निकला है और कौन सा सब्सटेंस कितने टाइम तक रिटेन हुआ था या नहीं हुआ था, या जल्दी ल्यूट आउट हुआ है। ठीक है, अब कैसे वर्क करेगा? सबसे पहले हमने देखा कि सिलिका यदि हम यूज करते हैं तो सिलिका जनरली हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ चुके हैं कि हाइड्रोफिलिक नेचर का होता है, पोलर नेचर का होता है सिलिका। ठीक है, यदि सिलिका पोलर नेचर का होगा तो हम mobile phase कैसे यूज करेंगे? फर्स्ट में नॉन पोलर, नॉन पोलर मतलब इसमें कंसंट्रेशन कैसा होगा solvent में, नॉन पोलर मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा और पोलर मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन कम होगा। अराउंड आप कह सकते हैं 90 यदि नॉन पोलर्स है एम एल तो 10 एम एल क्या होगा इसमें पोलर सब्सटेंसेस। ठीक है, तो वो ओवरऑल सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा? नॉन पोलर्स। ठीक है, अब इसमें mobile phase को हम solvent reservoir के थ्रू सिलिका में solvent reservoir से ही जैसे ही solvent डिलीवरी pump है उसके साथ ही क्या लिक्विड का सैंपल है, जो सैंपल आपको सेपरेट आउट करना है, जो mixture आपको सेपरेट आउट करना है, प्रोटीन का, ड्रग्स, जो भी अदर है सैंपल्स आपके पास, उसको सेपरेट करना है। तो सबसे पहले mobile phase मूव करेगी, solvent डिलीवरी pump उसे प्रेशर से भेजेगा, तभी injector के थ्रू आप क्या इंजेक्ट कर दोगे यहाँ पर लिक्विड, वो सैंपल जिसको आपको सेपरेट कराना है। ठीक है, लिक्विड का सैंपल किसके साथ मूव करेगा? Mobile phase के साथ। किस में एंटर कर जाएगा? Stationary phase में। Stationary phase में सिलिका था, silica is a polar molecule. क्या है सिलिका? बेसिकली पोलर नेचर का होता है। अब सिलिका पोलर नेचर का है, यदि लिक्विड में या आपके सैंपल में, सॉरी जो आपका सैंपल है, यदि उस सैंपल में पोलर सब्सटेंसेस हैं तो पोलर सब्सटेंसेस column में ज़्यादा रिटेन होंगे ज़्यादा टाइम तक या जल्दी इल्यूट हो जाएंगे। डेफिनेटली यदि वो पोलर सब्सटेंसेस है तो इंट्रैक्शन ज़्यादा शो करेंगे, क्योंकि आपका column भी कैसा है, पोलर नेचर का है, पोलर पोलर एफिनिटी ज़्यादा शो करेगा, column में ज़्यादा टाइम तक रिटेन रहेगा। नॉन पोलर जो सैंपल्स होंगे वो जल्दी फास्ट मूव कर जाएंगे, क्योंकि वो stationary phase के साथ कोई भी इंट्रैक्शन शो नहीं कर रहे, फास्ट मूव कर जाएंगे, इल्यूट हो जाएंगे, detector के पास पहुंचेंगे, detector आइडेंटिफाइड करेगा, रिकॉर्डर उसका ग्राफ जनरेट कर देगा। ठीक है, इस कंडीशन में क्या होगा, detector से एसोसिएटेड होता है एक वॉल, बेसिकली वेसल्स, जो क्या करता है इस वेस्ट को जो फर्स्ट इल्यूट हुआ है उसको कलेक्ट कर लेते हैं। सपोज ए, सपोज mixture इसका ए बी सी का, ठीक है, ए बी सी का mixture है। ए जो था वो नॉन पोलर नेचर का था, नॉन पोलर नेचर का था। बी जो था क्या है, वो पोलर नेचर का था। सी की एफिनिटी लिक्विड थी कि हो सकता है पोलर का या नॉन पोलर का, डिपेंड करता है। हम पोलर और नॉन पोलर ए और बी को ले रहे हैं। तो आप देखो सबसे पहले यदि ए और बी का mixture यहाँ पर गया, ये सिलिका जेल कैसा था, stationary phase पोलर थी, पोलर थी मतलब बी के साथ अफिनिटी ज़्यादा शो करेगी, ए जो मॉलिक्यूल है उसके साथ अफिनिटी शो कम शो करेगी सैंपल्स के साथ, तो ए क्या होगा, सबसे पहले बाहर निकलेगा, ठीक है। ए यहाँ आया, detector के पास डिटेक्ट किया कि वो ए क्या सब्सटेंसेस था, वेस्ट कलेक्ट कर लिया रिकॉर्डर के, detector से पहले यहाँ पर एक वेसल्स में उसको कलेक्ट कर लिया। detector ने रिकॉर्डर के पास भेजा कि आप इमेज क्रिएट कर दो, क्रोमेटोग्राम्स बना दो, तो उसने क्रोमेटोग्राम बना दिया कि ये पर्टिकुलर सैंपल था आपके mixture में। सेकंड में बी तो इसके साथ stationary phase के साथ अफिनिटी शो करेगा, तो stationary phase में ही रिटेन रह जाएगा। यदि वो यहीं पर रिटेन रह जाएगा तो वो धीरे धीरे इल्यूट आउट होगा। अब आपको यहाँ पर कंसंट्रेशन ग्रेडियंट चेंज करना पड़ेगा धीरे धीरे, नॉन पोलर से कहाँ पोलर की साइड, ताकि वो भी इल्यूट हो जाए, वो भी कैसा हो, इल्यूट हो। तो वो जैसे ही लास्ट में कौन बाहर निकलेगा, बी, क्योंकि वो कैसा था आपका पोलर अफिनिटी ज़्यादा शो करता है, तो सेकंड टाइम कौन निकलेगा बाहर, बी। अब बी आएगा तब वेसल्स में क्या कलेक्ट, इस वेसल्स को हटा दिया जाएगा, नेक्स्ट वेसल्स को ले आया जाएगा और उसमें क्या कलेक्ट कर लिया जाएगा, बी सैंपल को कलेक्ट कर लिया जाएगा। फिर डिटेक्टर्स डिटेक्ट कर लेगा उस सैंपल को, नेक्स्ट में उसको कलेक्ट करवा देगा और रिकॉर्डर से उसका क्रोमेटोग्राम जनरेट करा देगा। तो हमें क्रोमेटोग्राम के थ्रू, इसके क्रोमेटोग्राम हमने देखा है कैसे बनेगा, टाइम वर्सेस कंसंट्रेशन, कि कितना कंसंट्रेशन था उसका वो पता पड़ जाएगा पीक से। और यदि सबसे फर्स्ट पीक जो मिली है मतलब वो सबसे पहले इल्यूट हुआ है, वो सैंपल कैसे हुआ है सबसे पहले, वो सबसे कम टाइम तक, टाइम सबसे कम है, वो सबसे कम टाइम तक column में रहा है, तो सबसे पहले इल्यूट आउट हुआ है। बाद वाली पीक्स क्या बताती है कि ये ज़्यादा टाइम तक column में रहा है, मतलब इसकी एफिनिटी column के साथ ज़्यादा थी, तो उसका रिटेंशन टाइम कैसा था, ज़्यादा, उसके बेसिस पे आप कंसंट्रेशन भी निकाल सकते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि HPLC जनरली क्वांटिफाई भी करने में यूज की जाती है कि क्वांटिटी कितनी है पर्टिकुलर सैंपल का, वो भी पता लगाया जा सकता है HPLC के थ्रू, ठीक है। अब हमने देखा कि यहाँ पर सिलिका जो था वो पोलर था, इसी कारण इसे stationary phase में फिल किया था। जनरली डिफरेंट डिफरेंट टाइप की हम HPLC देखते हैं, normal phase HPLC, reverse phase HPLC, ion exchange HPLC। तो अलग-अलग HPLC में होता कैसा है। रिवर्स फेज एस, ये तो नॉर्मल फेज HPLC है जिसमें हमने नॉर्मली क्या किया है, सिलिका जेल को कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं किया है। रिवर्स फेज HPLC में उल्टा होगा, जो आपकी mobile phase होगी वो पोलर होगी और stationary phase कैसे हो जाएगी, नॉन पोलर। इसमें stationary phase को क्या कर दिया जाएगा, मॉडिफाइड कर दिया जाएगा। तो वो हम हमारे आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे, बहुत ही फास्ट वीडियो जिसमें हम अलग-अलग देखेंगे कि आयन एक्सचेंज chromatography में क्या होगा, रिवर्स फेज में क्या होगा, नॉर्मल फेज में क्या होगा, कैसे मॉलिक्यूल्स का separation होगा। ये था आपका बेसिकली नॉर्मल HPLC।
इसका कंप्लीट डिस्क्रिप्शन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग बेसिकली HPLC क्या होती है, प्रिंसिपल्स क्या होता है, इसके इंस्ट्रूमेंट्स क्या होते हैं, इसके एप्लीकेशंस क्या होते हैं, सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यदि ये वीडियो आपके स्टडी के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि ये चैनल ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुँच पाए। Thank you.